Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिग्नेचर ब्रिज के बारे में और इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बने हैं वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे लिए हैं। और देखो, हाल ही में हमें पता है कि 4 नवंबर को, 4 नवंबर 2018 को जो दिल्ली में, दिल्ली के वजीराबाद में यमुना नदी पे सिग्नेचर ब्रिज का उद्घाटन किया है और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो इससे जितने क्वेश्चंस बने हैं वो सारे के सारे एमसीक्यू के फॉर्म में मैंने यहाँ पे ले लिए हैं। तो गाइस, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो पाए। तो देखो, क्वेश्चन स्टार्ट करें इससे पहले मैं आपको सिग्नेचर ब्रिज के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देती हूँ ताकि हर क्वेश्चन को करने में आसानी हो। तो देखो, ये आप देख सकते हैं, ये जो इमेज आपको दिख रही है ये है दिल्ली में जो वजीराबाद में यमुना नदी पर जो सिग्नेचर ब्रिज है उसका उद्घाटन किया गया है। तो ये है वो सिग्नेचर ब्रिज, ठीक है। साथ ही अब मैं यहाँ पे बताती हूँ कि जो ये सिग्नेचर ब्रिज है ना, इसकी आप बात करें तो सबसे पहला क्वेश्चन इससे यही उठता है कि इसका उद्घाटन किसने किया। तो इसका उद्घाटन किया कि नई दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उन्होंने इसका उद्घाटन किया। और कब किया, तो ये किया 4 नवंबर 2018 को इसका उद्घाटन किया गया। साथ ही हमें पता होना चाहिए कि कहाँ पे किया गया, तो दिल्ली में वजीराबाद में यमुना नदी पे इसका उद्घाटन किया गया। और देखो ये ब्रिज है, ये आप देख सकते हैं, ये नमस्कार की मुद्रा में ही है, ठीक है, नमस्कार की शेप में ये ब्रिज है। और इसमें जो ये स्टील की केबल्स लगी हुई है ना, ये कितनी लगी हुई है, तो देखिए इसमें जो 19 स्टील की केबल्स है जिनके द्वारा इस ब्रिज को संतुलित किया गया है। साथ ही हमें पता होना चाहिए कि ये जो ब्रिज है इसमें यहाँ टॉप पे एक ग्लास बॉक्स है जिसका नाम दिया गया है, इस ग्लास बॉक्स का नाम यानी कि पॉइंट व्यू, यानी कि जो ये ग्लास व्यू है ये कितना ऊंचा है, तो ये है एक सौ चौवन मीटर ऊंचा ये पिलर है, एक ग्लास व्यू है जिसे पॉइंट व्यू भी कहा गया है। तो इससे क्या होगा, इसके माध्यम से यहाँ से जो लोग हैं ना वो पूरे मतलब कि दिल्ली का नज़ारा देख सकते हैं। और यहाँ पे जो ये ब्रिज है सिग्नेचर ब्रिज, इसमें चार लिफ्ट लगाए गए हैं। कितने? चार लिफ्ट लगाए गए हैं। तो इन चार लिफ्ट के माध्यम से एक साथ यहाँ पे पचास लोग यहाँ पे जा सकते हैं और एक साथ में पचास लोग दिल्ली का नज़ारा देख सकते हैं, ठीक है। तो साथ ही साथ हमने देख लिया कि भाई चार तो लिफ्ट लगाए गए हैं और जो ये ब्रिज का जो ये पॉइंट व्यू है यानी कि ग्लास बॉक्स है, इसकी जो ऊंचाई है वो है एक सौ चौवन मीटर ऊंचाई ये है, जो कि कुतुब मीनार की हाइट, जो कुतुब मीनार की ऊंचाई है ना उससे भी डबल ऊंचाई का, दुगना ऊंचाई का है। और जो ये सिग्नेचर ब्रिज है इसकी कुल टोटल ऊंचाई की हम बात करें तो ये भी ऊंचाई नहीं सॉरी लंबाई, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो जो सिग्नेचर ब्रिज है ना इसकी कुल लंबाई की हम बात करें तो ये छह सौ पिचहत्तर मीटर लंबाई ये है। और इसकी चौड़ाई की यहाँ बात कर ली जाए तो इसकी चौड़ाई है पैंतीस पॉइंट पैंतीस पॉइंट दो मीटर, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें थी वो मैंने यहाँ बता दी है। और एक और चीज मैं बता देना चाहूंगी कि ये दिल्ली का जो ये सिग्नेचर ब्रिज है ना, इसमें टोटल आठ लेन इसमें बनाए गए हैं और ये आठ लेन है, इनमें से पैदल चलने वाले और जो साइकिल सवार है ना इनके लिए अलग लेन है। तो गाइस अब बारी ये क्वेश्चंस की, तो फटाफट इससे रिलेटेड क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है कि दिल्ली ये जो सिग्नेचर ब्रिज है ये कहाँ पे स्थित है। तो मैंने बता दिया है कि सिग्नेचर ब्रिज है इसका हाल ही में दिल्ली में वजीराबाद है, इसमें यमुना नदी पर इसका उद्घाटन किया है। तो यहाँ ऑप्शन से आपको आंसर मिल जाएगा। देखो ऑप्शन में क्या दे रखा है, पंजाब, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता। तो ऑब्वियस की बात है पंजाब में नहीं है, मुंबई में नहीं है, कोलकाता में नहीं है, तो हमारा उत्तर है वो दिल्ली के साथ चला जाएगा। सी हमारा यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज है इसका निर्माण है वो किस नदी पर किया गया। तो किस नदी पे किया गया, यमुना नदी पे किया गया, या वजीराबाद में, दिल्ली में वजीराबाद में यमुना नदी पे इसका निर्माण किया गया। तो यहाँ उत्तर है वो बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज का उद्घाटन किसने किया। तो मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, इन्होंने इसका उद्घाटन किया। गाइस देखिए ये टॉपिक है जो सिग्नेचर ब्रिज का, ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि बहुत ज्यादा न्यूज में ये रहा था और डेफिनेटली इससे हंड्रेड परसेंट हर एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन बनाया कि सिग्नेचर ब्रिज है उसको किस स्थानीय क्षेत्र पर बना हुआ है ये। तो सिग्नेचर ब्रिज है वो वजीराबाद में बना हुआ है। तो हमारा उत्तर है, यहाँ ऑप्शन देख सकते हैं आप, वजीराबाद, गाजियाबाद, फरीदाबाद, करोलबाग, ठीक है। तो यहाँ पे जो उत्तर है वो हो जाएगा वजीराबाद, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज किस जिले को जोड़ता है। तो सिग्नेचर ब्रिज की यहाँ बात करें तो ये देखो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, तो यहाँ उत्तर हो जाएगा गाजियाबाद। तो बी हमारा यहाँ उत्तर है कि गाजियाबाद है, इसको दिल्ली से जोड़ता है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज की कुल लंबाई। तो सिग्नेचर ब्रिज की बात करें तो इसकी देखिए ध्यान से देखिएगा कुल लंबाई पूछी गई है। तो गाइस कुल लंबाई की बात करें तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था छह सौ पिचहत्तर मीटर। तो यहाँ पे जो उत्तर है वो बी के साथ चला जाएगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज में जो ग्लास बॉक्स है, देखो ग्लास बॉक्स की यहाँ बात की गई है तो इसकी कुल ऊंचाई बतानी है। तो ग्लास बॉक्स की बात करें तो मैंने बताई थी इसकी कुल ऊंचाई थी एक सौ चौवन मीटर। तो यहाँ हमारा उत्तर है वो बी के साथ चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जो सिग्नेचर ब्रिज है इसकी कुल चौड़ाई कितनी है। तो चौड़ाई भी मैंने बताई थी 35.2 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे उत्तर है वो बी हो जाएगा 35.2 मीटर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो सिग्नेचर ब्रिज है इसमें कितने लेन है। तो सिग्नेचर ब्रिज की बात करें तो इसमें आठ लेन है और आठ लेन है उनमें से पैदल और साइकिल सवार जो लोग हैं उनके लिए अलग लेन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि सिग्नेचर ब्रिज है इसमें कुल कितनी लिफ्ट है। तो मैंने बताया था कि सिग्नेचर ब्रिज है इसमें टोटल चार लिफ्ट है जिसके माध्यम से एक साथ पचास लोग हैं वो उस पिलर पे जो पॉइंट व्यू है उस पे जा सकते हैं और एक साथ दिल्ली का नज़ारा देख सकते हैं पचास लोग, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज है, इसकी जो डिजाइनर है उनका नाम हमें बताना है। तो सिग्नेचर ब्रिज को डिजाइन किसने किया, तो इनके डिजाइनर का जो नाम है वो है रतनजय बाटली बोई। तो हमारा उत्तर है वो हो जाएगा बी, यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज है इसका निर्माण शुरू कब हुआ? तो देखो सिग्नेचर ब्रिज की यहाँ बात करें तो इसका जो निर्माण है ना ये शुरू हुआ दो हज़ार चार में ये शुरू हुआ। तो जो हमारा उत्तर है वो हो जाएगा यहाँ पे दो हज़ार चार और इसको पूरा करने में लग गए टोटल चौदह वर्ष, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज है इसका जो निर्माण है इसमें कुल लागत कितनी लगी? तो सिग्नेचर ब्रिज की बात करें तो इसके निर्माण में कुल लागत लगी एक हजार पाँच सौ अठारह पॉइंट सैंतीस करोड़ रुपये। तो हमारा उत्तर है वो बी यहाँ पे उत्तर हो जाएगा एक हजार पाँच सौ अठारह पॉइंट सैंतीस करोड़ रुपये इसकी कुल लागत लगी सिग्नेचर ब्रिज के निर्माण में। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज को स्टील के कितने केबलों से संतुलित किया है? तो देखो अगर हम बात करें सिग्नेचर ब्रिज की तो स्टील के टोटल उन्नीस केबल हैं जिनके माध्यम से सिग्नेचर ब्रिज को संतुलित किया गया है। तो हमारा उत्तर है वो यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि सिग्नेचर ब्रिज का जो उद्घाटन है ये कब किया गया? तो मैंने शुरू शुरू में बताया था कि सिग्नेचर ब्रिज है इसका उद्घाटन किया गया चार नवंबर दो हज़ार अठारह को। तो यहाँ पे जो हमारा उत्तर है वो बी हो जाएगा। तो गाइस देखिए सिग्नेचर ब्रिज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बने वो सारे के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे ले लिए हैं और I am very sure कि इन क्वेश्चंस के अलावा अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो डेफिनेटली इन्हीं क्वेश्चन से पढ़ेंगे, इन क्वेश्चन से बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो गाइस वीडियो को पसंद वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। साथ ही अभी तक NAMDEV ACADEMY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटे के चिन्ह को दबा लीजिएगा जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। Thank you for watching this video.